Health Channel में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट Vishal Sathye। आज का एपिसोड बहुत ही इम्पोर्टेंट है because आज हम पलाश के बारे में बात करेंगे। Ayurveda में जो बड़े वृक्ष है उनमें पीपल, बरगद और नीम जो है वो मैं पर्सनली मानता हूं कि वो Ayurveda के तंबू के बम्बू है। और उनके बाद अगर किसी का नंबर आता है तो वो यकीनन पलाश, गुलर और बेल है। तो आप समझ सकते हैं कि पलाश कितना इम्पोर्टेंट वृक्ष है। और आज के एपिसोड में मैं आपको पलाश की पहचान कैसे करते हैं वो सिखाऊंगा, मैं आपको पलाश के फ़ायदे बताऊंगा और उसके जो टेक्निकलिटीज़ है और इन एंड आउट्स है वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो आगे बढ़ते हैं। पलाश को लैटिन में Butea frondosa या Butea Monosperma कहते हैं, संस्कृत में किंशुक और हिंदी में पलाश, ढाक, टेसू, केसू और गुजराती में kesudo कहते हैं। इसे ब्रह्म वृक्ष भी कहा जाता है। पलाश का पेड़ साल में एक बार फरवरी मार्च में पूरे फूलों से भर जाता है। इसके पत्ते पूरे झड़ जाते हैं, सिर्फ फूल ही फूल रह जाते हैं और ये पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाता है। पलाश, सेमल, कलिहारी, अमलतास, शिरीष आदि जो भी वनस्पतियां साल में एक बार पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाती है, मैं पर्सनली मानता हूं कि उनमें हमारे स्वास्थ्य को भी पूरी तरह से बदलने की ज़बरदस्त शक्ति होती है। इस तरह की जड़ी बूटियां बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। ये देखिए, जब पलाश का पेड़ अपने पूरे बाहर में हो तब पलाश के पेड़ को अगर बहुत दूर से देखें तो ऐसा लगता है मानो जंगल में आग लगी हुई है। इसीलिए इसे इंग्लिश में flame of the forest कहते हैं। पलाश का वृक्ष तीन तरह का होता है। नंबर एक केसरी, जो कि यहाँ पर नजर आ रहा है, नंबर दो पीला और नंबर तीन सफ़ेद। इसके पत्ते आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। मेरे हाथ के रेफरेंस में देखिए ये पत्ता कितना बड़ा है। जो येलो पलाश होता है उसके पत्ते आकार में थोड़े से छोटे होते हैं। इसका पत्ता सूखने पे काफ़ी रफ हो जाता है, लेकिन यह पत्ता पीछे से काफ़ी मखमली होता है। ये इसकी खास पहचान है। अगर हम इसके पत्तों को देखें तो ये तीन के जोड़ी में होते हैं। इसमें जो बीच वाला पत्ता होता है वो एकदम सिमेट्रिकल होता है, यानी पत्ते के डंडी के दोनों तरफ पत्ते का आकार समान होता है, जबकि जो आजू-बाजू वाले पत्ते होते हैं वो सिमेट्रिकल नहीं होते हैं। देखिए, ये डंडी बीच में ऐसे होनी चाहिए थी और यहाँ पे ये बीच में ऐसे होनी चाहिए थी, लेकिन ये बीच में नहीं है, ये थोड़ी साइड पे है, ये सिमेट्रिकल नहीं है। पलाश के पत्तों के इन गुणों के कारण ये काफ़ी कौच के पत्तों जैसे होते हैं। ये देखिए, ये मैं कौच के पत्ते दिखा रहा हूँ आपको। इसमें भी तीन की जोड़ी है। बीच वाला जो पत्ता है वो सिमेट्रिकल है और आजू-बाजू वाले जो पत्ते हैं वो सिमेट्रिकल नहीं है। ये जो मैं कंपैरिजन दिखा दिखा करके आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इससे पहचान याद रखना बहुत ही आसान हो जाता है। इस तरह से इंटरनेट पे आपको कोई नहीं सिखाएगा, ये सिर्फ Health Channel पे ही पॉसिबल है। ये देखिए, ये पलाश की कलियां हैं। ये इस तरह की भूरे रंग की और मखमली होती है। इसके फूल तोते के चोंच जैसे टेढ़े होते हैं, इसीलिए इसे संस्कृत में वक्रपुष्प भी कहा जाता है। इसके फूल इतने सुंदर होते हुए भी इनमें गंध नहीं होती है, इसलिए इसे संस्कृत में निर्गंधा भी कहा जाता है। केसरी फूलों वाला पलाश का पेड़ जब बहुत पुराना हो जाता है तब उसके फूलों में थोड़ी लालिमा आ जाती है, इसीलिए इसे संस्कृत में रक्त पुष्प भी कहा जाता है। पलाश के फूल भी छूने पर वेलवेट जैसे यानी कि मखमली होते हैं। जो येलो पलाश होता है उसके फूल थोड़े आकार में छोटे होते हैं। ये देखिए, ये इसका तना है। इसका तना हल्का सा सफ़ेद होता है और इसके तने में झुर्रियाँ होती हैं। एकदम स्मूथ तने वाला पलाश का पेड़ शायद ही आपको कभी देखने को मिले। ये भी पलाश के एक पहचान का खास पॉइंट है। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने Health Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब पलाश के फायदे देख लेते हैं। पलाश बहुत बहुत ही एंटीबैक्टीरियल होता है, यानी कि वो कीटाणुनाशक होता है। वो वायुमंडल को शोधित करने में एक बहुत ही असरकारक भूमिका निभाता है। इसलिए यज्ञ में जिस तरह से चंदन, बावेची, कपूर, शाल, बेल या फिर कुश घास या फिर खैर की लकड़ी ये या फिर आम की लकड़ी, ये सब का यूज़ किया जाता है, वैसे ही पलाश की लकड़ी यज्ञ में इस्तेमाल की जाने वाली एक प्रमुख जड़ी बूटियों में से एक है। आप अगर चाहे तो इसके लकड़ी का थोड़ा सा बुरादा बना करके और घर में भी धुनी दे सकते हैं। इससे घर का वातावरण भी एकदम शुद्ध हो जाएगा। इसीलिए इसे संस्कृत में याज्ञिक या फिर यज्ञ वृक्ष भी कहा गया है। इसका और एक बहुत ही अच्छा फ़ायदा है कि ये शोथ का नाश करता है, यानी कि ये स्वेलिंग को ख़त्म करता है। अगर आपको शरीर में कहीं सूजन है तो आपको करना ये है, एक बर्तन में पानी लीजिए और उस पानी को उबालिए। जैसे ही पानी गर्म हो जाए और उसमें से भाप निकलने लगे, तब उस बर्तन पर एक जालीनुमा ढक्कन रखिए। इस ढक्कन पर पलाश के फूल रखिए। इससे पलाश के फूल स्टीम होंगे। अब ये फूल उस जगह पर बांध दीजिए या लगा दीजिए जहाँ पे आपको सूजन है। इससे सूजन कुछ ही घंटों में पूरी तरह से उतर जाती है। अगर किसी को मूत्र अवरोध की शिकायत है, यानी कि पेशाब ड्रॉप ड्रॉप हो रही है या फिर पेशाब हो नहीं रही है, रुक गई है, काफ़ी बार ऐसे परिस्थितियों का ये कारण होता है कि पेशाब की नली में सूजन आ जाती है और उसके कारण यूरिन रुक जाती है। अगर ऐसा है तो फिर अगर पलाश के फूल इस तरह से स्टीम कर करके और पेड़ू में अगर बांध दिए जाए, पेड़ू का मतलब है नाभि के नीचे वाला एरिया, उसमें अगर पलाश के फूल स्टीम करके अगर लगा दिए जाए या बांध दिए जाए तो फिर पेशाब के नली का स्वेलिंग कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और पेशाब फिर से शुरू हो जाती है। ऐसे परिस्थिति में कम मात्रा में पानी पीजिए। काफ़ी बार लोग गलत सलाह देते हैं, और पानी पियो और पानी पियो, यानी कि यूरिन शुरू हो जाएगा प्रेशर से। ऐसे में पानी पी पी करके ब्लैडर का प्रेशर बहुत ही बढ़ जाता है और ऐसे में मरीज़ को असहनीय पीड़ा होती है। पलाश के फूल बहुत ही पौष्टिक होते हैं। अगर इसके पाउडर का सेवन किया जाए एक एक चम्मच तो शारीरिक बल बढ़ता है और शरीर हष्ट-पुष्ट बनता है। पलाश अत्यंत रक्त शोधक होता है और वो शरीर को डिटॉक्स भी करता है। जो टॉक्सिन्स का, केमिकल्स का हम लोग आजकल सेवन कर रहे हैं, अनाज और सब्जियों में जो यूरिया होता है, पेस्टिसाइड्स होते हैं, उसके माध्यम से पलाश इन सारे विजातीय तत्वों को, इन सारे टॉक्सिन्स को शरीर में से बाहर निकालने में अत्यंत कारगर है। बॉडी डिटॉक्स के लिए भी आप इसके फूलों का पाउडर ले सकते हैं एक चम्मच, या फिर इसके कोमल पत्तों का रस पीजिए दो चम्मच। मई या फिर जून में पलाश के पेड़ को फलियां लगती है। इन फलियों में इसके बीज होते हैं। इन बीज को निकालिए, पानी में उन्हें उबाल करके उनका छिलका निकाल लीजिए, फिर उन्हें सुखा करके पाउडर कर लीजिए। ये पाउडर अत्यंत कृमिनाशक होता है। अगर पेट में, आंतों में कीड़े हो गए हैं या फिर संक्रमण हो गया है, ऐसे में बीजों के पाउडर का एक ग्राम सेवन करने से सारे कीड़े मर जाते हैं और संक्रमण खत्म हो जाता है। पलाश के बीज यौन शक्ति को भी अत्यंत प्रबल बना देते हैं। अगर एक ग्राम सुबह खाली पेट दूध के साथ इसके बीजों के चूर्ण का सेवन किया जाए तो पौरुषत्व बहुत ही बढ़ जाता है। पलाश हर तरह के प्रमेह और प्रदर रोग भी दूर करता है। महिलाओं में अगर सफ़ेद पानी का प्रॉब्लम है, जिसे लिकोरिया भी कहते हैं, या फिर अगर महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान ओवर ब्लीडिंग का प्रॉब्लम है, या फिर अगर किसी पुरुष को पेशाब के माध्यम से धातु निकलता है, या फिर शौच करते समय धातु निकलता है, इन सारे व्याधियों में पलाश के फूलों का चूर्ण एक चम्मच या फिर पलाश के बीजों का सेवन एक ग्राम करने से ये सारे प्रॉब्लम्स हंड्रेड परसेंट दूर होते हैं। पलाश आंखों के लिए भी बहुत ही हितकारी है। अगर इसका अर्क आंखों में डाला जाए तो आंखों की रोशनी बढ़ती है। जिस तरह से सेमल में से लाल गोंद निकलती है, जिसे मोचरस कहा जाता है, उसी तरह से पलाश में से भी गोंद निकलती है, उसे KAMARKAS या फिर CHUNIA GOND कहा जाता है। KAMARKAS में पलाश के जितने भी गुण हैं वो सभी गुण पाए जाते हैं, लेकिन इसमें एक एडिशनल बहुत ही महत्वपूर्ण गुण पाया जाता है। ये कमर को कसता है, यानी कि ये कमर के मसल्स को बल प्रदान करता है। अगर किसी को कमर दर्द का प्रॉब्लम है तो इसके सेवन से शत प्रतिशत ठीक हो जाता है।
इसीलिए इसे स्पेशली डिलीवरी के बाद प्रसूता को खिलाया जाता है। इसे यूजुअली डायरेक्टली इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इसे दूसरे ड्राई फ्रूट्स और गुड़ के साथ मिला करके एक लड्डू बनाया जाता है और इस लड्डू का सेवन किया जाता है। Kamarkas का एक बार में तकरीबन आधा ग्राम ही सेवन करना चाहिए। पलाश सर्पविष को भी ख़त्म करता है। इसमें स्पेशली इसके क्षार का यूज़ किया जाता है। पलाश डायबिटीज़ को भी ख़त्म करता है। अगर डायबिटीज़ में इसके छाल का या बीज का या पत्ती फूल का काढ़ा बना करके पिया जाए, से पाँच ग्राम आप पंचांग लीजिए इसका, दो ग्लास पानी में पकाइए, आधा बच जाए, ठंडा करके अगर छान करके पीते हैं तो डायबिटीज़ कंट्रोल में आ जाता है। पलाश किडनी रोगों में भी बड़े काम का है। अगर सीरम क्रिएटिन बढ़ा हुआ है या ब्लड यूरिया बढ़ा हुआ है, ऐसे में अगर पलाश के पंचांग का काढ़ा बना करके पिया जाए तो बहुत लाभ होता है। ये हर तरह के त्वचा रोग भी दूर करता है। त्वचा रोगों में स्पेशली अगर इसके बीज के तेल की अगर मालिश की जाए तो चमत्कारी लाभ होता है। पलाश के फूलों को अगर पानी में रात भर भिगो करके सुबह फूल थोड़े मसल करके अगर पानी पी लिया जाए तो अगर शरीर में किसी तरह की गर्मी हो तो वो नष्ट हो जाती है। अगर आपको पलाश से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट्स खरीदने हैं तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप हमारे साथ बने रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मैं मेरा नंबर यहाँ पे फ्लैश कर रहा हूँ, आप इस पर मुझे व्हाट्सएप मैसेज द्वारा कांटेक्ट कर सकते हैं। और प्लीज़ इस नंबर पे मुझे फ़ोन मत कीजिएगा because health channel related phones मैं इस नंबर पे आंसर नहीं करता हूँ। और जहाँ तक मैसेजेस की बात है, मैं तहे दिल से कोशिश करता हूँ कि हर एक मैसेज का मैं जवाब दूँ। जैसे कि हम सब जानते हैं, वादे टूट जाते हैं, कोशिशें अक्सर कामयाब होती हैं। तो अगले एपिसोड में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग विषय के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। बाय।